नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. सर जी चार्ल्स डार्विन की आत्मा बाप बाप चिल्ला रही है। मानव विकास का सारा सिद्धांत फेल हो गया है, क्योंकि अब बच्चा मां के गर्भ से निकलेगा और सीधे ऋग्वेद की ऋचाएं, रामचरितमानस की चौपाई और गीता के श्लोक बांचने लगेगा, जय श्री राम बोलने लगेगा, आरएसएस का गाना नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि चिल्लाने लगेगा, नारा लगाने लगेगा, अयोध्या तो अभी झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। हंसिए मत, यह मजाक नहीं है, बाकायदा इसका दावा किया जा रहा है और इसके लिए आरएसएस ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है, वो भी झुमरी तिलैया से नहीं लॉन्च किया है, जेएनयू से लॉन्च किया है। अब यह मत पूछिएगा कि जेएनयू एमए पीएचडी वालों को तो पढ़ने नहीं दे रहा, जो बच्चा पैदा ही नहीं हुआ है उसको क्या पढ़ाएगा? तो इसका जवाब है उसी को पढ़ाएगा। एक से एक नमूने जमा हुए थे, देश भर से आए हुए भांति भांति के लोग, और सब के सब चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर के बाप। मुझे पता है आपको अभी भी यकीन नहीं हो रहा होगा कि यह सच है, लेकिन हम सच में ना मजाक कर रहे हैं और ना झूठ बोल रहे हैं। अब लाठी भांजने की ट्रेनिंग देने वाला आरएसएस तय करेगा कि आपका बच्चा जब मां के गर्भ से निकले तो कर्मकांडी होकर निकले। आरएसएस के इस अभियान के बारे में जान लीजिए, जिसके तहत संघ देश भर में कथित तौर पर डॉक्टरों और कर्मकांडियों का नेटवर्क तैयार करने में जुट गया है। संघ की एक इकाई है संवर्धनी न्यास। अब आप सोच रहे होंगे कि संवर्धनी न्यास है क्या। संवर्धनी न्यास आरएसएस की महिला इकाई राष्ट्र सेविका समिति के तहत काम करता है। इसने गर्भ संस्कार नाम से एक अभियान शुरू किया है, यानी बच्चा गर्भ के अंदर ही संघ के मन मुताबिक बनने लगे, और उसकी कोशिश है कि हर मां को इसके लिए जिम्मेदार बनाया जाए। जेएनयू में जमा हुए नमूनों ने बहुत गहन विचार विमर्श के बाद तय पाया है कि अब स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी के चक्कर में पढ़ना ही नहीं है। उधर प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आया नहीं कि हम जुट जाएंगे काम पर, क्योंकि नमूनों का मानना है कि गर्भ में पल रहे शिशु मां के आसपास मौजूद वातावरण से काफी कुछ सीखते हैं। यहां तक कि मां के अच्छे और बुरे मूड का असर भी बच्चे पर पड़ता है। इसलिए संवर्धनी न्यास ने सलाह दी है कि गर्भवती महिलाओं को भगवान राम, हनुमान, शिवाजी और स्वतंत्रता सेनानियों के जीवन और संघर्ष के बारे में पढ़ना चाहिए, ताकि बच्चे को गर्भ में ही संस्कार मिल सके। वो संस्कार क्या है आगे भी बताएंगे।
अब आप कुछ कुछ समझ गए होंगे कि गर्भ संस्कार का मतलब और मकसद है क्या, आरएसएस ये अभियान क्यों चला रहा है, इस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आरएसएस की पूरी तैयारी के बारे में जान लेते हैं। तो बता दें कि गर्भ संस्कार नाम के इस अभियान के तहत संघ ने तमाम गायनेकोलॉजिस्ट यानी स्त्री रोग विशेषज्ञों को गर्भवती महिलाओं से संपर्क करने को कहा है। ये डॉक्टर कम और डार्विन के पापा ज्यादा मालूम पड़ते हैं। ये गर्भवती महिलाओं को सिखाएंगे कि जन्म से पहले ही बच्चे को भारतीय संस्कृति से रूबरू कैसे कराएं। जरा संवर्धनी न्यास की national organising secretary Madhuri Marathe के महान विचार सुनिए। वो कहती है कि गर्भ से ही संस्कार लाना है, बच्चों को देश के बारे में सिखाना प्राथमिकता है, पैदा नहीं हुआ है उनको। उन्होंने शिवाजी की मां जीजाबाई का उदाहरण दिया कि कैसे उन्होंने एक राजा के जन्म की कामना की थी। माधुरी ने कहा कि सभी महिलाओं को इसी तरह प्रार्थना करनी चाहिए ताकि बच्चों में हिंदू शासकों के गुण आ सके। वल्लाह, मतलब इसे सच भी मान लिया जाए तो माधुरी मराठे जैसे नमूने संविधान और भारतीय लोकतंत्र की शिक्षाओं में आग लगा चुके हैं कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, बहुलतावादी, समतामूलक देश है। इनकी नफरत की पराकाष्ठा देखिए कि इनको केवल हिंदू शासक चाहिए और वो बच्चों के भीतर इस नफरत, घृणा और जाहिलियत के बीज गर्भ में ही डाल देना चाहते हैं। और सुनिए, यह पूरा कार्यक्रम ही गर्भ में पल रहे बच्चे से लेकर दो साल तक की उम्र के बच्चों के लिए है। इसके तहत गीता के श्लोकों और रामायण की चौपाइयों के जाप पर जोर दिया जाएगा। माधुरी मराठे का दावा है कि गर्भ में बच्चा 500 शब्द तक सीख सकता है। उन्होंने कहा कि इस अभियान का उद्देश्य एक ऐसा कार्यक्रम विकसित करना है जिससे सुनिश्चित हो कि बच्चा गर्भ में संस्कार सीख सके, गर्भ में। और इसी अभियान को अमली जामा पहनाने के लिए 5 मार्च को दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में एक कार्यशाला आयोजित की गई। दावा किया गया कि इसमें 12 राज्यों के 70 से 80 डॉक्टरों ने भाग लिया और इनमें से भी ज्यादातर स्त्री रोग विशेषज्ञ और आयुर्वेदिक चिकित्सक थे। और इन सबको यकीन है कि गर्भ से निकलते ही बच्चा श्लोक, चौपाई, दोहा, सोरठा, सवैया का पाठ करने लगेगा। ऐसे नमूने इलाज क्या करते होंगे, इसका अंदाजा लगाना ज्यादा मुश्किल नहीं है। संघ ने संस्कार के नाम पर इस देश के अल्पसंख्यकों के प्रति अजन्मे बच्चों को भी घृणा के अभियान में शामिल करने की तैयारी कर ली है। इसका मतलब यह है। इंतहा देखिए, संवर्धनी न्यास ने हर साल कोई हजार गर्भ संस्कार वाले बच्चों को जन्म देने का लक्ष्य भी रख लिया। बच्चा किसी का लक्ष्य है इनका। न्यास इन गर्भवती महिलाओं को यह भी बताएगा कि आपको क्या खाना है, कैसे रहना है, क्या पढ़ना है, क्या गाना है, क्या सुनना है, किन लोगों से बात करनी है और क्या-क्या करना है। सोच कर देखिए, आने वाले समय में आपके बच्चे को कैसे चलना चाहिए, क्या खाना चाहिए, कैसे सोचना चाहिए, कैसे रहना चाहिए, यह भी संघ के लोग तय करेंगे। यानी पहले तो संघ की पाठशालाओं में कट्टरता के पाठ ही पढ़ाए जाते थे नौजवानों को, लेकिन अब तो संघ ने मां के गर्भ के अंदर से ही यह कार्यक्रम शुरू करने की तैयारी कर ली है। हालांकि यह पहला मौका नहीं है जब उसने धर्म के नाम पर यह फंदा कसने की कोशिश की है। संघ समय-समय पर गर्भ संस्कार का कई बार जिक्र कर चुका है, लेकिन अब इसको लेकर उसने बाकायदा अभियान छेड़ दिया है। संवर्धनी न्यास का कहना है कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी होने वाली संतान संस्कारी और बुद्धिमान हो तो इसके लिए गर्भ संस्कार की प्रक्रिया अपनानी होगी, वो भी महिला के गर्भ धारण करने से पहले। कमाल की बात तो यह है कि संघ कभी नहीं कहता कि इस देश के किसी भी नागरिक को हम भूखे नहीं सोने देंगे। संघ कभी नहीं कहता कि इस देश के किसी भी नौजवान को बेरोजगार नहीं रहने देंगे। संघ कभी नहीं कहता कि इस देश के किसी भी किसान को अपनी जान नहीं देने देंगे। वो लोगों को बहला फुसलाकर एक ऐसा पाठ पढ़ाने की कोशिश कर रहा है जो इस मुल्क की लोकतांत्रिक जड़ों को खोखला करे, जिससे बीजेपी की दुकान चलती रहे, जो निश्चित तौर पर हिंदू मुसलमान में दीवार पर आधारित है। क्योंकि अगर जनता ने अगर जरूरी मुद्दों पर सवाल उठाना शुरू कर दिया तो कट्टरपंथी राजनीति के आकाओं के लिए मुश्किल खड़ी हो जाएगी। इसलिए जरूरी है कि आपको हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद पंडित पादरी में उलझा कर रखा जाए। लेकिन हैरानी इस बात की है कि अपने मंसूबों में कामयाब होने के लिए आरएसएस ने बच्चों को भी नहीं छोड़ा है। नौजवानों के हाथ में नफरत की लाठी, भाला, तलवार थमाकर उसका काम नहीं चल रहा है। इसलिए वो गर्भ संस्कार के नाम पर जन्म से पहले ही बच्चों में धर्म का इंजेक्शन लगाना चाहता है। क्या आप इस तैयारी के खतरों को समझ पा रहे हैं? इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India। हमारा आपसे अनुरोध है कि आप जहां कहीं भी हमारे वीडियो को देखें, फेसबुक पर देखें या यूट्यूब पर, लाइक ज़रूर करें। इससे हमें अपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने में मदद मिलती है। नमस्कार।